हेलो फ्रेंड्स अधित्या साउथ इंडियन फिल्म इंडिस्टी के जाने मने एक्टर और प्रडूसर हैं जिने हम कनड़ा फिल्म इंडिस्टी में काम करने के लिए जानते हैं और इन्होंने अपने करियर की शुरुआत एज लीड एक्टर के तोर पर 2004 की मुवी लव से की थ था और एक बारी ने नेशनल फिल्म फेर अवर्ड के लिए भी नॉमिनेट किया जा चुका है तो आज हम इस वीडियो में आदित्या सर की एज लीड एक्टर के तोर पर हिट और फ्लॉप मुवीज के बारे में जानेंगे और उनका कंप्लीट करियर एनलिसिस करेंगे आश चलिए इंट्रो के बाद मिलते हैं नमबर वान लव यह 2004 की रुमेंटिक ड्रामा मुवी थी इस मुवी की लीडिंग स्टार कास्ट में अदित्या रक्सिता और अमरीश पूरी दिखाई दिये थे मुवी का डिरेक्शन क्या था राजेंदर सिंग बाबू ने जो अदित्य अर्लीज किया गया था लेकिन फिर भी यह फ्लॉप रही नमबर टू आदी यह 2005 की रॉमेंटिक ड्रामा मुवी थी जिसका ड्रेक्शन किया था एम मैसर मेश ने लेडिंग स्टार कास्ट में अधित्य दिव्या और अविनास दिखाई दिये थे मुवी 2005 में अर्लीज होई लेडिंग स्टार कास्ट में अधित्य रक्षिता और तारा दिखाई दिये थे मुवी को 6.9 की MDV रेटिंग प्रापत हुई थी और कलेक्शन के साबसे यह एक ब्लॉकबस्टर फिलम साबित हुई थी लेडिंग स्टार कास्ट में अधित्या सादा और सुहहसनी दिखाई दिये थे मुवी का डिरेक्षन राजेंदर सिंग बाबू ने किया था और दर्शकों को यह मुवी कोई खास पसंद नहीं आई और कलेक्शन के साबसे यह एक फ्लॉफिलम साबित हुई नमबर फाइव मदाना यह 2006 की रुमेंटिक कॉमेडी मुवी थी लेडिंग स्टार कास्ट में अधित्या समिक्षा और चारमिला दिखाई दिये थे मुवी का डिरेक्षन किया था जाने माने अक्टर और डिरेक्टर जया जगदीश ने और मुवी को मदीवी दिवारा कोई की रेटिंग ने दी गई और कलेक्षन के साब से एक डिजास्टर फिल्म साबित हुई थी डिस्ट्रिब्यूटर को बहुत ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा था नमबर शिक्स कृष्णा कृष्णा यह रुमेंटिक थ्रीलर मुवी थी जिसका डिरेक्षन किया था सुन अना परितियाना जिसका डिरेक्षन किया था ऐसे शिंदे ने लिडिंग स्टार कास्ट में चलेंजिंग सार दर्शन अदित्या और रायलक्ष्मी दिखाई दिये थे मुवी 2006 को रलीज हुई और 4.5 के मड़ी रेटिंग वाली यह मुवी क्लेक्षन के साब से एक एवरेज फिल्म साबित हुई यह एक बॉलीवड मुवी का दिकारिक हिंदी रीमेक थी नमबर एट डेडली सोमा 2 इस मुवी का डिरेक्षन किया था रवी शिरिवास्तवा ने लेडिंग सार कास्ट में अदित्या मेगना और स्वासनी दिखाई दिये थे मुवी 2010 में रलीज हुई और इसे नेगटिव आमडिव रेटिंग 2.2 की मिली थी और कलेक्षन के साब से यह एक एवरेज फिल्म साबित हुई थी बात करें इसके फर्स्ट वर्जन की तो उसके मुकाबले में इस मुवी को हम फ्लो भी कह सकती है नमबर 9 विलेन यह एक एक एक्षन थ्रिलर मुवी जिसका डिरेक्षन किया था डी सुमाना की टूर ने लेडिंग सार कास्ट में अधित्यय रागिनी दवीवेदी और रंगायान रगु दिखाई दिये थे मुवी 2012 वो कर लीज हुई थी और 5.2 की मडिव रेटिंग वाली यह मुवी बॉक्स हो इस पर कोई खास कमाल नहीं दिखा पाई और अधित्यय ने एक और बैक टू बैक फ्लोप मुवी दी नमबर 10 इडी गरी के इस मुवी का विडरेक्षन किया था डी सुमाना की टूर ने लेडिंग सार कास्ट में अधित्यय अतुल कुल करनी और अकांग शा एम दिखाई दिये थे मुवी 2012 वो कर लीज जोड़ी जिसका डिरेक्षन किया था विजय लक्षमी शिंग ने लेडिंग सार कास्ट में अधित्यय रादिका कुमार स्वामी और रम्या कृष्णा दिखाई दी थी मुवी 2007 को रलीज हुई थी और 4.8 की मड़ी रेटिंग वाली या मुवी नेगटिव रिवीव के करन बॉक्स और इस पर एक फ्लॉफ फिल्म साबित हुई थी और इसी के साथ ही अधित्या सर ने कई बेक टू बेक फ्लॉफ मुवी दी थी नमबर 12 रेबल इस मुवी का ड्रेक्षन के यादा एश्वीरा जेंदर सिंग बाबू ने लिडिंग स्टार कास्ट में अधित्या अंगलूर एंडर वर्ल्ड यह एक एक एक्षन थ्रीलर मुवी थी जिसका ड्रेक्षन के था पी अन सत्या ने लिडिंग स्टार कास्ट में अधित्या पायल रादा कृष्णन और डैनियल बाला जी दिखाई दिये थे मुवी 2007 कुरली जोई और 4.8 के mtv रेटिंग वाली य अलंकि कई वेबसाइट्स इसे एक हिट फिलम भी बताती हैं नमबर 14 चकरवर्ती जिसका ड्रेक्षन किया था अर्जुन जान्या ने लेडिंग स्टार कास्ट में चलेंजिंग स्टार दर्शन कुमार भंगर अपपा दीपा सरनीदी और इदित्या दिखाई दिखाई दिय मुंदु वारेया अधाया यह 2021 की साइकलोजिकल एक्षन थ्रीलर मुवी थी जिसका ड्रेक्षन किया था बालू चंदर शेकर ने लेडिंग स्टार कास्ट में अधित्या एम चंद्रू और जया जगदीश दिखाई दिये थे मुवी 2021 को रलीज हुई और इसी 7.1 की MDV आती है नाने नेक्स्ट सीम जिसमें वह रागनी दुवी वेदी के साथ लेडिंग स्टार कास्ट में दिखाई देंगे नमर 17 पर उनकी एक और मुवी के नांसमेंट हुई है जिसका नाम है मास्टर जो एक एक्षन थ्रिलर मुवी होने वाली है जो आने वाले समय में में ब सब्सक्राइब करना मत भूलना बैल आकन भी दुबा लेना ताकि मारी आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले हम मिलते हैं आपको जल्दी एक नई वीडियो में तब तक कि लिए आपन रही है हमारे साथ धन्यावाद